late shipment rate को चेक करने के लिए हम परफॉर्मेंस में जाएंगे, उसके बाद हम account health पे क्लिक करेंगे। जब हम account health पे क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस हमारे सामने ओपन हो जाएगा। इसमें जो सबसे पहली चीज़ आपको राइट साइड पे नज़र आ रही है वो है late shipment rate. जो टारगेट late shipment rate है वो है फोर परसेंट कि अगर आपके लास्ट थर्टी डेज में हंड्रेड ऑर्डर आया है फॉर एग्जांपल, तो उसमें से अगर चार ऑर्डर चले जाते हैं आपके लेट शिपमेंट में, अगर आप उनकी प्रॉमिस डेट के अंदर ट्रैकिंग नहीं अपलोड करते हैं तो वो आपका late shipment rate हो जाएगा फोर परसेंट, जो कि टारगेटेड late shipment rate है। अगर तो फोर परसेंट तक रहता है आपका late shipment rate then it's okay, लेकिन जैसे ही वो फोर परसेंट से ऊपर जाएगा तो आपका अकाउंट रिस्क पे चला जाएगा। अब अगर आपका late shipment rate four percent से ज़्यादा है, फाइव परसेंट है, टेन परसेंट है या ट्वेंटी परसेंट है, तो उसको हमने मैनेज कैसे करना है। तो जैसे कि मेरा late shipment rate यहाँ पे ज़ीरो परसेंट है, लेकिन सिर्फ मैं आपको दिखाने के लिए बता रही हूँ कि अगर मेरा late shipment rate दस परसेंट होता तो मैं उसको कैसे डाउन करती। सपोज़ कर लें कि अगर मेरा late shipment rate यहाँ पे टेन परसेंट होता तो मैं क्या करती। सबसे पहले मैं परसेंटेज देखूँगी कि मेरी क्या परसेंटेज बनती है। दस ऑर्डर अगर छः सौ बयालीस ऑर्डर्स में से चले जाएं लेट शिपमेंट में, तो इसका जो late shipment rate है वो होगा वन पॉइंट फाइव फाइव परसेंट। तो इसको कम करने के लिए मैं वन फिफ्टी तकरीबन ऑर्डर्स और ले लूँगी, तो इसका पर, इसकी जो परसेंटेज है वो थोड़ी सी डाउन आ जाएगी। और जैसे ही मैंने एट फिफ्टी ऑर्डर्स लिए तो इसकी परसेंटेज वन पॉइंट वन सेवन पे आ गई। जैसे जैसे ऑर्डर्स की रेशो को इंक्रीज़ करते जाएंगे ये परसेंटेज डाउन होती जाएगी। अब अगर मैं नाइन फिफ्टी ऑर्डर्स ले लूँ तो जो परसेंटेज है वो वन पॉइंट ज़ीरो फाइव पे आ जाएगी। इस तरह से जैसे जैसे ऑर्डर्स की रेशो को बढ़ाते जाएंगे वैसे वैसे ये late shipment rate डाउन आता जाएगा। तो जब भी आपका late shipment rate इंक्रीज़ हो, आप सिर्फ ऑर्डर्स की रेशो को बढ़ाएं और उन्हें सही टाइम पे ट्रैकिंग दें तो आपका अकाउंट रिस्क से निकल जाएगा और आपका late shipment rate ठीक हो जाएगा। अगर आपने इस वीडियो का पहला पार्ट नहीं देखा तो आप यहाँ क्लिक करके देख सकते हैं।